शरत पवार ने NCP अध्यक्ष का पद छोड़ने का किया एलान कहा रिटार्मेंट ले रहा हूँ 24 साल पहले शरत पवार ने NCP की स्थापना की थी पवार बोले चहता हूँ कोई और इस जिम्मेटारी को संभाले पवार के इस एलान से राजनितिक महकमे में भूचाल शरत पवार ने राश्ट्रमादी कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष का पद छोड़ने का एलान किया है मुंबई के YB 24 सेंटर में उनकी किताब के विमोचन का आज कारेक्रम हो रहा है शरत पवार ने NCP अध्यक्ष का पद छोड़ने की घोशना करते हुए कहा कि मैं अध्यक्ष पद से रिटार्मेंट ले रहा हूँ शरत पवार ने कॉंग्रेस छोड़ कर 1999 में NCP बनाई थी शरत पवार ने इसके संगे हाल ही में दिये थे जब उन्होंने कहा था कि रोटी को अगर समय पर न पल्टा जाए तो जल जाती है शरत पवार ने मुंबई में अपनी पुस्तक विमोचन के कारेक्रम में बड़ी घोशना करते हुए सभी को एक बार फिर चोका दिया शरत पवार ने कहा मुझे लंबे समय तक पार्टी के नेतरुतव का मौका मिला मैंने अध्यक्षपद की कई साल जिम्मेदारी निभाई मैं चाता हूँ कि कोई और इस जिम्मेदारी को संभाले अब मैं अध्यक्षपद से रिटार्मेंट ले रहा हूँ शरत पवार ने जैसे ही नसिपी अध्यक्षपद के इस्तिपे की घोश ना की नसिपी के तमाम बड़े नेता हाथ जोडने लगे इस दोरान समर्थकों ने पवार के समर्थन में जोरदार नारिबाजी शुरू कर दी हाल ही में एनसिपी यूतवींग के एक कारेकर में शरत पवार ने इशारा कर दिया था कि अब नेतरूत्व परिवर्तन का सही वक्त है महराश्य टीवी 24 के लिए ब्यूरो रिपोर्ट मुंबई